ओके, तो अब हम बात करते हैं पोस्टमार्टम चेंजेस की। ये जितने भी पोस्टमार्टम चेंजेस होते हैं इन्हें हम Thenatology भी कहते हैं। तो <clears throat> इस तरीके की फ़ोटो आएगी और हमसे इसके बारे में पूछा जाएगा। तो पहली बात तो ये कि इसे कहते हैं हम केवोर्कियन साइन। क्या कहते हैं इसे? <coughs> केवोर्कियन साइन कहते हैं। इसके अलावा इसे railway track <coughs> railway track sign भी कहते हैं। इसकी क्या खासियत होती है? That it is the earliest sign of postmortem death. Death होने के बाद में ये सबसे पहला, सबसे अर्लीस्ट साइन ये देखने को मिलता है। It presents within one hour, एक घंटे के अंदर अंदर ये साइन हमको देखने को मिल जाता है। <coughs> अगर क्वेश्चन आए test for time since death linear जानना है तो हम देखते हैं पोटेशियम लेवल, और ये पोटेशियम लेवल हम कहाँ पे देखते हैं? विट्रियस ह्यूमर के अंदर देखते हैं, ठीक है। फिर तीन से छः घंटे के अंदर हमें आँख के अंदर ये चेंजेस देखने को मिलता है, टेकेनोयर साइन, इस तरीके से एक काला काला, ये क्या होता है? It's a Tag Heuer sign. Eye opaque हो जाती है छः घंटे के अंदर अंदर। बात करता है एल्गर मोर्टिस। एल्गर का मतलब होता है कूलिंग, ठीक है। आइडियल साइट क्या होती है टेम्परेचर के लिए? सब हिपैटिक स्पेस, लेकिन most commonly use site is rectum. Rate of cooling क्या होती है? तो समर के अंदर ये 0.5 डिग्री सेल्सियस होती है पर आवर, 0.5 डिग्री सेल्सियस पर आवर, ठीक है। अब prolonged increase in algor mortis, ये हमें कहाँ कहाँ देखने को मिलता है? स्ट्रिचनिन, इसका भाई टेटनस और हीट स्ट्रोक, इन तीन कंडीशन में हमें प्रोलॉन्ग्ड एल्गर मोर्टिस देखने को मिलता है। Strychnine, tetanus and heat stroke. Algor mortis का कर्व कैसा होता है? तो this is sigmoid shape, ये ऐसे कहते हैं हम इनवर्स एस शेप ग्राफ, ठीक है। ये जो पॉइंट होता है यहाँ पे, इसे कहते हैं हम पोस्टमार्टम कैलोरिसिटी। अब बात करते हैं लीवर मोर्टिस की। लीवर मोर्टिस को स्टेनिंग भी कहते हैं हम, इसे सगिलेशन भी कहते हैं, हाइपोस्टेसिस भी कहते हैं और पोस्टमार्टम लिविडिटी भी कहते हैं। लीवर बोलो या लिविडिटी बोलो, एक ही बात है, ठीक है। तो जो हैंगिंग डेथ होती है उसके अंदर हमें ग्लव एंड स्टॉकिंग स्टेनिंग देखने को मिलती है।
और ये जो लिवर मोर्टिस होता है ये एबसेंट होता है कहाँ? If you died of haemorrhagic shock या फिर सीवियर एनीमिया, तो उसके अंदर क्या है, ब्लड की कमी है और blood is responsible for staining hair. Okay, fixation के लिए कितना टाइम लगता है? कम से कम आठ घंटे का समय लगता है इस स्टेनिंग को फिक्स होने में, ठीक है। कार्बन मोनोऑक्साइड, इसके अंदर चेरी रेड स्टेनिंग देखने को मिलती है। नाइट्रोजन कंटेनिंग जितने भी कंपाउंड होता है, जैसे कि नाइट्रेट हो गया, नाइट्रोबेंजीन हो गया, तो उस कंडीशन में हमें चॉकलेट कलर की पोस्टमार्टम स्टेनिंग देखने को मिलती है। साइनाइड की बात करें तो साइनाइड के अंदर ब्राइट रेड देखने को मिलती है और हाइपोथर्मिया या फिर कोल्ड वाटर की कंडीशन में हमको ब्राइट पिंक स्टेनिंग देखने को मिलती है। तो ब्राइट रेड मिलती है साइनाइड की कंडीशन में और ब्राइट पिंक मिलता है हमको हाइपोथर्मिया या फिर कोल्ड वाटर की कंडीशन के अंदर। ये इस तरीके से एक ग्राफ होता है। तो सिग्मोइड की तो हमने बात की थी, सिग्मोइड पोस्टमार्टम कूलिंग मतलब एल्गर मोर्टिस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ये इस तरीके का ये जो पैराबोला है, ये parabola is responsible for rigor mortis और इस तरीके से ये जो स्ट्रेट लाइन है ये होता है पोस्टमार्टम लिविडिटी या फिर लिवर मोर्टिस और इस तरीके का ये जो बना हुआ है इसे कहते हैं हम प्यूट्रेफैक्शन, ये लीनियर होता है, ठीक है। तो this graph will be asked and you have to mark it correct. Cadaveric spasm की फोटो आ सकती है इस तरीके से। Marbling, it is due to sulfa meth haemoglobin, ये इसकी फोटो होती है। Why this happens? It is due to presence of sulfa meth haemoglobin in the blood. Okay, ये देखो डिकम्पोजिशन हो रहा है, इस तरीके की फोटो हो तो इसे कहते हैं प्यूट्रिफेक्शन, ठीक है। नो प्रिजर्वेशन ऑफ ऑर्गन और इसके अंदर हमें बहुत ही गंदी स्मेल आती है। एडिपोसियर की बात करें तो इस तरीके से white white, better preservation of organ और यहाँ पे आती है स्वीट स्मेल। और ये क्या है? This is mummification, best preservation होता है ऑर्गन्स का इस कंडीशन के अंदर, and this is odourless. Okay, Casper's dictum क्या होती है? Casper's dictum tell us about the ratio of decomposition. This is one ratio two ratio eight. देखो इसके लिए एक निमोनिक है ओ वन ट्वेंटी एट, मतलब एयर, वाटर और अर्थ लिख देना और वन ट्वेंटी एट लिख देना ऊपर। तो ये रेट ऑफ डिकम्पोजिशन है। <clears throat> तो सबसे ज़्यादा किसके अंदर, किसके अंदर होता है डिकम्पोजिशन? अर्थ के अंदर। दफना दिया तो एट टाइम्स फास्टर डिकम्पोजिशन होता है एज कंपेयर टू एयर। तो ये निमोनिक याद रखना O one twenty eight. So this is all about the thanatology.